पाम तेल की कीमतों में अगले कुछ महीनों तक तेजी मजबूती का रुख कायम रहने की संभावना है, क्योंकि इंडोनेशिया में उत्पादन कम हो रहा है और बायोडीजल निर्माण में इसका उपयोग बढ़ रहा है। इधर भारत में त्योहारी सीजन को देखते हुए पाम तेल का भारी आयात होने की उम्मीद है। व्यापार विश्लेषकों के मुताबिक अक्टूबर नवंबर तक बाजार ऊंचा रह सकता है। जानकारों के अनुसार मलेशिया में crude पाम तेल का वायदा भाव पिछले छह सत्र में से पांच सत्र के दौरान 3,930 रिंगिट प्रति टन से ऊंचा रहा, जिसका एक प्रमुख कारण चीन के डालियान तथा अमेरिका के शिकागो एक्सचेंज में पाम तेल एवं सोयाबीन तेल के दाम में बढ़ोतरी होना रहा। कुआलालंपुर स्थित Bursa Malaysia derivatives BMD exchange में अक्टूबर डिलीवरी के लिए crude पाम तेल का वायदा मूल्य 28 अगस्त को 3,975 में अक्टूबर रिंगिट प्रति टन पर बंद हुआ। अक्टूबर शिपमेंट के लिए सीपीओ का भारत पहुंच खर्च 1030 डॉलर यानी सत्तासी हजार तीन सौ पच्चीस रुपये प्रति टन बैठ रहा है। इसमें शिपमेंट खर्च भी शामिल है। एक रिसर्च एजेंसी के अनुसार तीसरे माह के लिए crude पाम तेल का वायदा भाव पहले 3,750 रिंगिट प्रति टन रहने का अनुमान लगाया गया था, जिसे अब 100 रिंगिट या 2.7 प्रतिशत बढ़ाकर 3,850 रिंगिट प्रति टन निश्चित किया गया है। पहले यह संभावना व्यक्त की गई थी वर्ष 2024 की दूसरी छमाही के दौरान सीपीओ का वायदा भाव नरम बना रहेगा, लेकिन उम्मीद के अनुरूप इसमें नरमी नहीं आ सकी। रिसर्च एजेंसी ने वर्ष 2025 के आरंभ तक सीपीओ के दाम में ज्यादा तेजी नहीं आने का भी अनुमान व्यक्त किया था। कुछ जानकारों का मानना है कि प्रमुख उत्पादक एवं निर्यातक देशों में पाम तेल का बकाया अधिशेष स्टॉक अपेक्षाकृत कम है, जबकि उत्पादन में भी काफी हद तक स्थिरता देखी जा रही है। दूसरी ओर इसमें त्योहारी मांग मजबूत रहेगी। Bureau report, market times TV.